माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2023 में भाई दूज का पर्व कब है, इसका दिन व तारीख क्या रहेगा, द्वितीया तिथि कब प्रारंभ होगी और कब समाप्त होगी, भाई को टीका करने का शुभ मुहूर्त क्या होगा, साथ ही साथ हम बताएंगे कि टीका करने का मंत्र क्या है और इसकी विधि क्या है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। भाई दूज कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाया जाने वाला पर्व है। भाई दूज को भैया दूज या यम द्वितीया या भातृ द्वितीया के नाम से भी जाना जाता है। इस मौके पर बहनें अपने भाइयों को तिलक लगाकर उनकी लंबी आयु और सुख समृद्धि की कामना करती है। वहीं भाई शगुन के रूप में बहन को उपहार भेंट करता है। भाई दूज के दिन मृत्यु के देवता यमराज का पूजन भी होता है। मान्यता है कि इसी दिन यमदेव अपनी बहन यमुना के बुलावे पर उनके घर भोजन करने आए थे। भाई दूज के मौके पर बहनें भाई के तिलक और आरती के लिए थाल सजाती है। इसमें कुमकुम, सिंदूर, चंदन, फल, फूल, मिठाई और सुपारी आदि सामग्री होनी चाहिए। तिलक करने से पहले चावल के मिश्रण से एक चौक बनाया जाता है। चावल के इस चौक पर भाई को बैठाया जाता है और शुभ मुहूर्त में बहनें उनका तिलक करती हैं। तिलक करने के बाद फूल, पान, सुपारी, बतासे और काले चने भाई को दी जाती है और उनकी आरती उतारी जाती है। परंपरा हर जगह का अलग अलग होता है भाई को तिलक करने का। तिलक और आरती के बाद भाई अपनी बहनों को उपहार भेंट करता है और सदैव उनकी रक्षा का वचन भी देता है। आपको बता दें कि साल 2023 में भाई दूज का त्यौहार 15 नवंबर 2023 दिन बुधवार को मनाया जाएगा। तिलक का शुभ समय क्या है वो डिटेल्स मैं स्क्रीन पे दे रही हूँ, आप उसे ध्यान से देख लेंगे। द्वितीया तिथि कब से शुरू होगी, कब समाप्त होगी, वो सारा डिटेल्स स्क्रीन पे दे रही हूँ, आप उसे भी ध्यान से देख लेंगे। भाई दूज के दिन भाई को तिलक दोपहर के बाद ही लगाना चाहिए और वह भोजन कराना चाहिए। इसके अलावा यम पूजन भी दोपहर के बाद ही किया जाना चाहिए। दोस्तों, हिंदू धर्म में जितने भी पर्व और त्यौहार होते हैं उनसे कहीं ना कहीं कोई पौराणिक मान्यता और कथा जुड़ी रहती है। ठीक इसी तरह भाई दूज से भी कुछ पौराणिक कथाएं जुड़ी हुई हैं। कहानी है यम और यमी की कथा। पुरातन मान्यताओं के अनुसार भाई दूज के दिन ही यमराज अपनी बहन यमुना के घर गए थे। इसके बाद से ही भाई दूज या यम द्वितीया की परंपरा की शुरुआत हुई।
सूर्यपुत्र यम और यमी भाई बहन थे। यमुना के अनेकों बार बुलाने पर एक दिन यमराज यमुना के घर पहुंचे। इस मौके पर यमुना ने यमराज को भोजन कराया और तिलक कर उनके खुशहाल जीवन की कामना की। इसके बाद जब यमराज ने बहन यमुना से वरदान मांगने को कहा तो यमुना ने कहा कि आप हर वर्ष इस दिन मेरे घर आया करो और इस दिन जो भी बहन अपने भाई का तिलक करेगी उसे तुम्हारा भय नहीं होगा। बहन यमुना के वचन सुनकर यमराज अति प्रसन्न हुए और उन्हें आशीष प्रदान किया। इसी दिन से भाई दूज पर्व की शुरुआत हुई। इस दिन यमुना नदी में स्नान का बड़ा महत्व है, क्योंकि कहा जाता है कि भाई दूज के मौके पर जो भाई बहन यमुना नदी में स्नान करते हैं उन्हें पुण्य की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, ये था साल 2023 में भाई दूज पर्व से जुड़ी संपूर्ण जानकारी। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.